ram mandir उद्घाटन में सिनेमा जगत के तमाम दिग्गज पहुंचे थे। हेमा मालिनी, अमिताभ बच्चन, रणबीर कपूर सरीखे सितारे भक्ति में लीन दिखे। अनुपम खेर भी 22 जनवरी को रामलला की प्राण प्रतिष्ठा में अतिथि के तौर पर शामिल हुए थे। उन्होंने दूसरे दिन आम श्रद्धालुओं की तरह रामलला के दर्शन किए। वे मुंह ढककर लोगों के बीच पहुंचे ताकि लोग उन्हें पहचान न पाएं, जिसकी एक झलक उन्होंने वीडियो में दिखाई। अनुपम खेर ने वीडियो के साथ दिए कैप्शन में लिखा है, कृपया अंत तक देखें। कल मैं आमंत्रित अतिथि बनकर राम मंदिर गया था, पर आज सबके साथ चुपचाप मंदिर जाने का मन किया। भक्ति का ऐसा समंदर देखने को मिला कि हृदय गदगद हो उठा। लोगों का राम जी को देखने का उत्साह और भक्तिभाव देखते ही बन रहा था। जब मैं निकलने लगा तो एक भक्त हल्के से कान में बोला, भैया जी मुंह ढकने से कुछ नहीं होगा, रामलला ने पहचान लिया। अनुपम खेर सोशल मीडिया के जरिए फैंस को अपनी जिंदगी में झांकने का मौका देते हैं और उनसे अपने दिल का हाल बयां करने में भी संकोच नहीं करते। वे अड़सठ साल की उम्र में काफ़ी सक्रिय है और लगातार अपनी शानदार एक्टिंग और फिल्मों से दर्शकों के चहेते बने हुए हैं। दिग्गज एक्टर की फिल्म द कश्मीर फाइल्स काफ़ी विवादों में रही थी, लेकिन इसमें उनकी एक्टिंग की खूब तारीफ हुई। दर्शक उन्हें आगे मुंगीलाल रॉक्स, मेट्रो इन दिनों जैसी फिल्मों में कमाल के रोल निभाते हुए देख पाएंगे। वे अब तक सैकड़ों फिल्मों में काम कर।